श्री गणेशाय नमः। अथ कामदा एकादशी व्रत कथा। भारतीय संस्कृति में एकादशी व्रत का एक अलग ही महत्व है। ज्यादातर वैष्णव संप्रदाय के लोग एकादशी व्रत रखा करते हैं। एकादशी एक तिथि है जो हर माह में दो बार आती है, यानी हर पक्ष में एक बार शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष। हर पक्ष में आने वाली एकादशी का एक अलग ही महत्व होता है। हर एकादशी व्रत एक कथा से जुड़ा हुआ है। आप कामदा एकादशी व्रत से जुड़े तथ्य और कथा के बारे में जानेंगे। कामदा एकादशी की व्रत कथा। एक बार धर्मराज युधिष्ठिर भगवान श्री कृष्ण से एकादशी व्रत के महात्म्य के बारे में विस्तार से चर्चा कर रहे थे। युधिष्ठिर ने भगवान श्री कृष्ण से अब तक चैत्र माह के कृष्ण पक्ष में आने वाली पापमोचनी एकादशी के बारे में जान लिया था और अभी उनका हृदय चैत्र माह के शुक्ल पक्ष में आने वाली एकादशी के बारे में जानने को उत्साहित था। वह भगवान श्री कृष्ण से कहने लगे, युधिष्ठिर है केशव, आपके स्वमुख से पापमोचनी एकादशी के बारे में विस्तार से जानने के बाद मेरा मन अब चैत्र माह के शुक्ल पक्ष को आने वाली एकादशी के बारे में विस्तार से जानने को व्याकुल हो रहा है। अतः हे कृपा सिंधु, आप मुझ भक्त पर कृपा करें और चैत्र शुक्ल पक्ष को आने वाली एकादशी का क्या नाम है, उसकी विधि एवं महात्म्य और इस एकादशी करने वाले को कौन सा पुण्य फल प्राप्त होता है, इसके बारे में मुझे विस्तार से कथा सुनाएं। श्री कृष्ण है धर्मराज, चैत्र माह के शुक्ल पक्ष को आने वाली एकादशी को कामदा एकादशी के नाम से जाना जाता है। मैं आपकी उत्सुकता को भली भांति समझता हूँ और एक समय पर राजा दिलीप ने भी यही प्रश्न महर्षि वशिष्ठ को किया था। उसके उत्तर में महर्षि वशिष्ठ ने जो कथा उन्हें सुनाई थी वही मैं आपको सुनाता हूँ। एक समय की बात है, प्राचीन काल में भोगीपुर नामक एक नगर हुआ करता था। इस नगर में अनेकों किन्नर, गंधर्व तथा अप्सराएं वास किया करती थी। उन्हीं में से एक स्थान पर ललिता और ललित नामक गंधर्व अपने विशाल भवन में निवास किया करते थे। इन दंपति में अपार स्नेह और प्रेम व्याप्त था। कभी कभी इनका स्नेह अपनी पराकाष्ठा लांघ जाता था जब वो एक दूसरे से अलग होकर कहीं चले जाते थे। वो एक दूसरे के बिना व्याकुल हो जाया करते थे। उस समय भोगीपुर में पुंडलिक नामक एक पराक्रमी राजा का शासन हुआ करता था और ललित राजा के दरबार में उपस्थित प्रमुख गंधर्वों में से एक था। वो राजा को अपना संगीत और गान सुनाकर उनका मनोरंजन किया करते थे। एक समय की बात है, राजा के दरबार में सभी गंधर्व राजा के मनोरंजन हेतु गान प्रस्तुत कर रहे थे और ललित भी राजा को गान सुना रहा था। तभी ललित को अपनी भार्या लीलता का स्मरण हुआ और वो गान गाते गाते विचलित होकर रुक गया। उसके सुर डगमगाने लगे और राजा भी एक पल चौंक उठे कि यह कैसा बेसुरा राग गाया जा रहा है। राजा के दरबार में उपस्थित कारकोट नामक सर्प ने ललित के मन के भाव भांप लिए और उसने राजा से पद भंग होने का कारण बात दिया। कारण जानकर राजा पुंडलिक अत्याधिक क्रोधित हुए और उन्होंने स्पष्ट स्वरों में गंधर्व ललित को श्राप दे दिया। पुंडलिक दुष्ट गंधर्व, तू मेरे सामने गान प्रस्तुत करते समय अपनी भार्या को स्मरण कर रहा है, अतः तू नरभक्षी दैत्य बनकर अपने कर्म का फल भोग। राजा पुंडलिक के श्राप से गंधर्व ललित उसी क्षण विशालकाय दैत्य में परिवर्तित हो गए। उनका मुख्य अति भयंकर नेत्र सूर्य और चंद्रमा की भांति प्रदीप्त और उनके मुख से अग्नि की ज्वालाएं निकलने लगी। उनकी नासिका पर्वत की कंदरा के समान विशाल हो गई और गर्दन पर्वत के समान लगने लगी। केश पर्वतों पर उगे उसे वृक्षों के समान लगने लगे और भुजाएं अत्यंत विकराल और लंबी हो गई।
देखा जाए तो उनका शरीर आठ जोजन के विस्तार में फैल गया था। इस प्रकार दैत्य योनि में परिवर्तित होने पर उन्हें अपार कष्ट का भुगतान करना पड़ रहा था। भार्या ललिता को जब ये वृतांत पता चला वो अत्यंत दुखी होकर जमीन पर गिरकर मूर्छित हो गई। मूर्छा जाने पर वो अपने स्वामी के नाम से विलाप करने लगी और इस यातना से अपने स्वामी को कैसे निजात दिलाए उसके यत्न सोचने लगी। गंधर्व ललित दैत्य योनि में परिवर्तित होने पर अपार दुख को सहते हुए नगर से दूर घने वन में चले गए। अपने स्वामी के विरह में भार्या ललिता भी उनके पीछे पीछे वन में जाने लगी। अपने स्वामी के पीछे पीछे वन वन विचरती हुई ललिता विंध्याचल पर्वत पर आ पहुंची, जहां महर्षि श्रृंगी का आश्रम स्थित था। आश्रम को देख ललिता विलाप करती हुई महर्षि श्रृंगी के आश्रम के अंदर जा पहुंची। महर्षि श्रृंगी उस समय अपनी साधना में लीन थे। ललिता विलाप करती हुई महर्षि श्रृंगी के चरणों में गिर गई और अपने स्वामी को पुनः गंधर्व योनि में परिवर्तित कैसे करे उसकी यातना करने लगी। ललिता की यातना सुन महर्षि श्रृंगी अपनी साधना से बाहर आ गए और ललिता को अपने चरणों में गिरा हुआ देख कहने लगे, महर्षि श्रृंगी, है सुभगे, तुम कौन हो और यहाँ किस कार्य से आई हो? ललिता, है महात्मा, मेरा नाम ललिता है। मेरे स्वामी राजा पुंडलिक के श्राप से दैत्य योनि में परिवर्तित हो गए हैं, अतः मैं अत्यंत दुखी हूँ। हे मुनिश्रेष्ठ, आप मेरे स्वामी का उद्धार कैसे हो उसका उपाय बताएं। ललिता की दीन वाणी सुन महर्षि श्रृंगी बोले, महर्षि श्रृंगी, हे गंधर्व कन्या, अब चैत्र माह के शुक्ल पक्ष में आने वाली एकादशी आ रही है, इसे कामदा एकादशी भी कहते हैं। पुत्री, यह एकादशी सर्व पापनाशिनी है और इसका व्रत करने से सभी कार्य सिद्ध होते हैं। अतः तुम भी अपने स्वामी की मुक्ति के लिए यह व्रत करो और व्रत समाप्ति पर इस व्रत से प्राप्त हुआ पुण्यफल अपने स्वामी को अर्पित करो। इस व्रत के पुण्यफल के प्रभाव से निश्चित रूप से तुम्हारे पति को दैत्य योनि से मुक्ति प्राप्त होगी और राजा पुंडलिक का श्राप भी शांत हो जाएगा। महर्षि श्रृंगी के परामर्श से ललिता ने अपने स्वामी के उद्धार के लिए कामदा एकादशी का व्रत रखा। व्रत उसने पूरी निष्ठा और श्रद्धा से पूर्ण किया और ब्राह्मणों की उपस्थिति में हाथ में जल लेकर संकल्प लेते हुए प्रभु श्री विष्णु का ध्यान धर उसने कहा, है कृपा सिंधु, आपकी कृपा से मैं यह कामदा एकादशी व्रत पूर्ण कर पाए। अतः मैं अपने इस व्रत का पुण्यफल अपने स्वामी को अर्पित करती हूँ और प्रार्थना करती हूँ कि वो अपनी दैत्य योनि से मुक्त हो। व्रत के पुण्यफल को अर्पित करते ही वह ललित अपनी दैत्य योनि त्यजकर पुनः गंधर्व योनि में परिवर्तित हो गए। वह पुनः सुंदर वस्त्राभूषणों से सुसज्जित होकर भार्या ललिता के साथ विहार करने लगे और अंतः स्वर्गलोक में चले गए। इस प्रकार कथा का समापन करते हुए वशिष्ठ मुनि ने कहा, हे राजन, यह कामदा एकादशी का व्रत समस्त पापों को हरने वाला है। इस व्रत को पूरे विधि विधान से पूर्ण करने पर दैत्य, दानव, राक्षस आदि योनि में अपने पाप भुगत रहे प्राणियों की मुक्ति हो जाती है। पूरे संसार में इसकी बराबरी करने वाला कोई दूसरा व्रत नहीं है। इस व्रत कथा के पठन या श्रवण मात्र से वाजपेयी यज्ञ का फल प्राप्त होता है। श्री कृष्ण के श्रीमुख से संपूर्ण कथा का वर्णन सुनने के पश्चात राजा युधिष्ठिर तृप्त हुए। इति कामदा एकादशी व्रत कथा अध्याय समाप्त। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे।